paneer ki sabji तो हर किसी को पसंद होती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम ढाबा स्टाइल paneer corn capsicum masala की सब्जी की रेसिपी। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो paneer corn capsicum masala की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में दो टेबलस्पून Oil डालेंगे और उसमें मैंने यहाँ पे एक बड़ी साइज़ का कटा हुआ प्याज डाला है और साथ में ही ये छः से सात कली लहसुन, अदरक और दो हरी मिर्च डाली है और इन सबको हम अच्छे से सौते कर लेंगे। तो देखिए प्याज अब हल्के से सौते हो चुके हैं। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो बड़ी साइज़ के टमाटर लिए हैं। अब टमाटर को अच्छे से पकाएंगे। तो इसमें साथ में थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। और अब जब तक टमाटर अच्छे से कुक ना हो जाए तब तक इसे ढककर पकाएंगे। तो देखिए टमाटर अब अच्छे से पक चुके हैं। हमें इन सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इसकी प्योरी बन जाए तब तक उसे पकाना है। तो देखिए अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे और इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और इसकी हमें स्मूथ पेस्ट बनानी है। तो देखिए मैंने सारी सब्जियों को मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब इसकी हम पेस्ट बना लेंगे। तो अब सेम पैन में हम दो टेबलस्पून घी डालेंगे और दो टेबलस्पून Oil डालेंगे और इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब हम इसमें एक तेज़पत्ता डालेंगे, तीन इलायची डालेंगे, दो छोटे या फिर एक बड़े दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, दस से बारह काली मिर्च डालेंगे और ये एक टीस्पून जीरा डालेंगे और इन सबको थोड़ा सा सौते कर लेंगे। अब इसके बाद हमने जो प्योरी बनाई है वो डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे सारी प्योरी इसमें मिला ली है। अब इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमें मसाले डालने हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डाला है, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर डालेंगे और ये एक टीस्पून Garam masala डालेंगे। नमक हमने इसमें पहले मिलाया था तो स्वाद के अनुसार हम लास्ट में डालेंगे। तो इन मसालों को अब अच्छे से मिला लेंगे और ग्रेवी के साथ इसे अच्छे से पकाएंगे। तो अब हम यहाँ पे डेढ़ टेबलस्पून रोस्टेड बेसन डालेंगे। इससे ना हमारी ग्रेवी का टेक्सचर एकदम गाढ़ा आएगा। तो इसे थोड़ा सा मिलाएंगे और अब इसमें हम Kasuri methi डालेंगे। तो इस तरह से इसे क्रश करके डाल देंगे। Kasuri methi से पंजाबी सब्जी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे तीन टेबलस्पून Fresh cream या फिर malai ली है, वो डालेंगे। और अब गैस के फ्लेम को लो रख के इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए malai अब अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स हो चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो पानी आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से डालना।
और अब इसे ना बहुत अच्छे से मिला लेंगे। अब हम यहाँ पे एक टेबलस्पून शुगर डालेंगे और इसे थोड़ा सा मिला लेंगे। तो अब मैं यहाँ पे आधा कप कॉर्न ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे उबले हुए कॉर्न लिए हैं और ये आधा कप Capsicum लिया है। Capsicum मैंने कच्चा ही लिया है। तो अब इन सब्जियों को अच्छे से मिला लेंगे। तो अब हम यहाँ पे paneer डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे घर पे बना हुआ paneer लिया है और इसे थोड़ा सा मसल लिया है और मैंने ये आधा कप paneer लिया है। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन सारी सब्जियों को अच्छे से मिला लेंगे और अब इसे ढककर दो तीन मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हमारी सब्जी एकदम पक्के रेडी है। तो आप लोग देख सकते हैं एकदम ढाबे की सब्जी जैसा ही टेक्सचर आया है इसका। तो अब हम इसमें धनिया के पत्ते डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और अब इसमें हम ढाबे वाला टेस्ट ऐड करेंगे तो उसके लिए हम इसमें स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कोयला लिया है, इसे गरम कर लिया है। और अब ऊपर से हम थोड़ा सा घी डालेंगे और जैसे ही धुआं निकलेगा हम इसे ढककर एक मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। ये स्टेप करना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको ढाबे वाला टेस्ट पसंद है तो आप इसे ज़रूर करना। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। अब हम कोयले को बाहर निकाल लेंगे और अब सब्जी को गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। इस सब्जी को आप रोटी, पराठे या नान के साथ सर्व कर सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, तो इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना। और ऊपर से थोड़े से धनिया पत्तों से गार्निश कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। और ऐसे ही नई नई मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching.